नमस्कार, डिवाइन मस्कुलाइन एक अपने ज़िंदगी में भी एक हेल से गुजर रहे होते हैं और इस समय में हो सकता है गुजर रहे हों। क्यों? क्योंकि उनकी अंडरस्टैंडिंग इस फाइव डी और थ्री डी को बैलेंस होने में थोड़ा मुश्किल होती है। क्यों? क्योंकि ये जर्नी सिर्फ आप समझ पाते हैं स्टार्टिंग में, लेकिन आप ही उनको पुश करते हैं कि चलो भाई समझो इसको। लेकिन बहुत लोग ये कहते हैं कि चलो उनको ऑडियो या वीडियो या समथिंग कुछ इस तरह का भेज दिया जाए। भेजने की ज़रूरत होती नहीं है जब तक कि वो पूछे ना। अगर एक बार वो पूछते हैं कि भाई क्या है ये जर्नी, क्योंकि मैं एक एक अलग ही टाइप के हेल से गुजर रहा हूँ, मेरे कुछ इमोशंस कुछ और ही कहीं और जा रहे हैं, मेरी फीलिंग्स कुछ और ही जा रही है, तब आप उन्हें बता सकते हैं। और एक चीज़ और बता दूं, फॉल्स TWIN FLAME होता नहीं है। समटाइम फीलिंग्स आती हैं कि अरे फॉल्स TWIN FLAME आया, हमें लगा कि एक TWIN FLAME। बट एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि TWIN FLAME journey romantic journey होती है जीवन भर। नो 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 नो, ऐसी नहीं होती है, क्योंकि रनर चेजर का फेज आता ही आता है, चाहे आप इनके साथ मैरिड भी हो जाएं। TWIN FLAME जर्नी में क्या एक दूसरे से शादी होती है, बच्चे होते हैं? यस होते हैं। बहुत लोगों के सवाल हैं, होते हैं, हमारे नहीं हुए क्या? हाँ होते हैं। पता हो सकता है कि बाद में चले, आपको पता चल गया है तो भी शादी हो सकती है। अभी एक और की है जो कि TWIN FLAME है और मैरिज कंपैटिबिलिटी भी उनकी बहुत अच्छी है। दिसंबर में उनकी शादी है, बताएंगे जब उनकी शादी होने की होगी तो उनकी पूरी स्टोरी लेकर आऊंगी। तो चलिए बात करते हैं करंट एनर्जी की। डिवाइन मस्कुलाइन इस समय में एकदम आउट ऑफ द ब्लू है, मतलब उनको लग रहा है कि ये क्या हो रहा है, आउट ऑफ द बॉक्स भी जा रहे हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा। कई बार उन्हें लग रहा है कि जॉब छोड़ दूं, मैं क्या करूं क्या ना करूं। समटाइम ये फीलिंग सेम आपकी भी हो सकती है, जो आप सोच रहे हो वही चीज़ वो सोच रहे हो, क्योंकि गिल्ट एंड शेम और फ्रस्ट्रेशन ये सारी चीज़ों से वो भी जूझ रहे होते हैं। गिल्ट शेम फ्रस्ट्रेशन सिर्फ आपके लिए नहीं होती है, पूरे समाज में, पूरे अपना लाइफ टाइम में, अपने बर्थ टाइम में, अपने यंग टाइम में जो भी कुछ इन्होंने देखा है। क्योंकि देखिए हर एक व्यक्ति फ्रस्ट्रेशन और नेग्लेक्शन, नेग्लेक्ट होना ये सब कुछ देखता है, है ना, रिजेक्शन ये सब कुछ देखता है। अगर आप ये कहें आपने देखा है, हाँ बचपन से लेके अब तक, अब तक भी तो देखा है <laughs> होता ही रहता है। कई बार रिजेक्शन आप बहुत अच्छे हैं सामने वाली पार्टी से तो भी होता है, और कई बार ये भी होता है कि नहीं आप थोड़े से लो हैं एनर्जी वाइज या समथिंग, जिस भी उस पैमाने पे आप नहीं हैं तो भी। डिवाइन मस्कुलाइन इस समय में आपको एड्रेस करना चाह रहे हैं, आपसे बात करना चाह रहे हैं, अपने ट्रू सेल्फ बताना चाह रहे हैं, क्योंकि वो बिलीव करते हैं कि ये जर्नी वाकई है और वाकई वो इस जर्नी में एक हेल से गुजर रहे हैं। बार बार हेल वर्ड पता नहीं क्यों आ रहा है, आ, मतलब कि मुझे ऐसा लग रहा है कि डिवाइन मस्कुलाइन की जो एनर्जी है वो बिल्कुल सरफेस पर आ चुकी है। उन्होंने अपना जितना भी रियलाइज़ किया है ना अपने सारे ट्रॉमास को, उसको वो अब छुपाना नहीं चाह रहे हैं। जितना छुपाया वो सब कुछ आपको बता देना चाह रहे हैं, लेकिन वो बताने का समय कब आएगा ये उनको एग्जैक्टली नहीं पता चल रहा है। तो सब कुछ एक सही तरीके से हो जाए और आप जैसा सोचते हैं वैसा हो जाए, ऐसा भी नहीं होता है इस जर्नी में। ठीक है कि ये उनकी वेकअप कॉल है, उनको ही लग रहा है कि मुझे आपसे बात करनी है तो वो अपने आप करेंगे। चैनल सॉन्ग डिवाइन मस्कुलाइन के लिए मुझे ये आया कि होठों पे लिए हुए दिल की बात हम जागते रहेंगे और कितनी रात हम।
गा नहीं सकती, कॉपीराइट आ जाता है। मुख्तसर सी बात है, तुमसे प्यार है, तुम्हारा इंतज़ार है, तुम पुकार लो। सॉन्ग है, तुम पुकार लो। बहुत पेन, बहुत रिग्रेट, बहुत कुछ है। एक न्यू बिगिनिंग उनकी चल रही है। बट आप इधर हो सकता है कि ये टॉर्चर, ये ट्रॉमा, इन सब चीज़ों से आप हील कर रहे हो और अपनी एक अल्केमी में आ रहे हो। आप ये सोच रहे हो कि या वाओ, एक इनर अल्केमी मुझे मिल रही है, चाहे आपकी लाइफ में बहुत कुछ ख़त्म होता दिख रहा हो। जी हाँ, यदि आपको भी लगता है कि हाँ डिवाइन मस्कुलाइन के बहुत सारी आवाज़ें आती हैं, बहुत डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी फील होती है और समझ में नहीं आ रहा है क्या, तो टैरो रीडिंग बुक कराएं। कैसे? स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करके फीस स्ट्रक्चर पता करें, अफोर्डेबल लगे तो ज़रूर आएँ। कार्ल जंग की बुक वगैरह भी आप पढ़ रहे हो और एलिजाबेथ क्लेयर प्रोफेट की बुक्स आपके हाथ में आ रही हों, क्योंकि इनकी ये तो राइटर्स के नेम है, इनकी जो भी बुक्स लिखी हुई हैं उनको पढ़ डालिए। अगर आप इस सिचुएशन में हैं, इस समझने के सिचुएशन में, इस लेवल तक आ चुके हैं, तो आप इनकी बुक्स आराम से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और हो सकता है स्टार्टिंग में आपने the law of spirit world पढ़ ली हो, और अगर आप थोड़े से पोएटस हैं तो जिब्रान खिलजी की बुक पढ़ सकते हैं, खलील जिब्रान की, सॉरी खलील जिब्रान की बुक पढ़ सकते हैं। तो इस तरह से आपके जो असेंशन हुआ है, आप जो प्योरेस्ट फॉर्म में आए हैं, वो आपका एक dark night of the soul था, वहाँ से आपने बाहर निकले हैं, तो एक स्पिरिचुअल अल्केमी एंड एक इनर अल्केमी में आप आ चुके हैं। इस फ्लेम को, इस TWIN FLAME को फ्लेम क्यों कहा जाता है? फ्लेम मीन्स फायर। आप दोनों एक तरह के फायर ही हैं, दोनों एक दूसरे पर अटैक करते हैं सम टाइम। क्यों? क्योंकि जब वो ट्रिगरिंग होती है वो एक तरह से अटैक है, वो फायर है, एक दूसरे के ऊपर आग फेंकना, तभी तो दोनों ट्रिगर होते हैं, फिर से पीछे भाग जाते हैं। दोनों ही सेम टाइम पर रन भी करते हैं सम टाइम, दोनों ही सेम टाइम पे चेस भी करते हैं। तो बहुत सारी मुश्किलें, कॉम्प्लेक्सिटी इस जर्नी में देखने को मिलती है। सो कार्ल जंग की बुक्स हैं और भी कई तरह की बुक्स हैं जो मैंने अभी बताई, उन सभी की बुक्स धीरे धीरे पढ़ना शुरू कीजिए। कई बार क्या लगता है कि एकदम से हमें सब कुछ मिल जाए, सब कुछ एक ही बुक हम एक ही दिन में पढ़ लें, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हर एक बुक का एक एक शब्द अच्छे से ग्रेस्प कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए, तब जाके आपका जो असेंशन है एक सरप्राइजिंग वे में बहुत ही सुंदर तरीके से आपके साथ हो पाएगा। साइकिक एबिलिटीज़ आपकी और भी ज़्यादा जुड़ती चली जाएंगी। जहां आपको अभी तक कन्फ्यूजन था ना, मैं ये करूं कि वो करूं, ये करूं कि वो करूं, वो जो आपका है ना डिलेमा वाला फेज, वो ख़त्म हो जाएगा और आप कहोगे बस भाई करना ही करना है, ये काम तो मुझे करना ही करना है, चाहे उसमें थोड़ा रिस्क हो। तो रिस्क टेकिंग तो बनना ही होता है। रिस्क टेकिंग डिवाइन मस्कुलाइन की एक पॉजिटिव एनर्जी होती है, जो कि हमारा डिवाइन मस्कुलाइन ऑथेंटिसिटी में होता नहीं है, तो उस चीज़ को वो कर नहीं पाता है, लेकिन आप अब कर पाएंगे। यानी कि आज की जो रीडिंग है वो आपके ट्रू सेल्फ पर भी है और आपके डिवाइन मस्कुलाइन पर भी है। डिवाइन मस्कुलाइन ये कह रहे हैं कि भैया मैं तो मर रहा हूँ, थक रहा हूँ, परेशान हूँ, प्लीज़ एक बार तुम पुकार लो, मुझे बात कर लो मेरे से। इस तरह के उनके सर्कमस्टांसेस हो रहे हैं। लेकिन इधर आपके भी तो हैं, आप भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार की इनर कन्फ्लिक्ट्स में या बाहरी कुछ रिश्तेदारी में समथिंग कुछ ऐसा डाउन हो गया है, ग्लूमी हो गया है, तो आपको ये लग रहा है कि मैं भी तो यहाँ जूझ रही हूँ, अब तुम्हें संभालूँ, अपने आप को संभालूँ, अपने घर परिवार को संभालूँ, ऐसा आपके साथ हो रहा है। तो कितने ही तरह के बिट्रायल, कितने ही तरह के ट्रॉमाज आपने जो देखे हैं, लेकिन आपने प्रॉपर तरीके से हील किया है। काफ़ी प्रैक्टिकल वे में डिवाइन फेमिनाइंस आ रही हैं, जस्ट लाइक मी <laughs> कि ठीक है भैया प्यार होता है, लेकिन प्यार के साथ रोटी भी चाहिए होती है, वो वाली बात है। सिर्फ फिल्मी स्टाइल से नहीं कि तुम्हारा प्यार होगा तो हम भाई जीवन भर रह लेंगे। ठीक है प्यार चाहिए, लेकिन शरीर को रोटी भी चाहिए। तो उसके लिए क्या है, कमाना। कमाना कैसे, अपने मन से हमने कमाना है। तो कैसे कमाना है, तो समटाइम आपका ये रहता है कि जॉब छोड़ दें क्या, कितनी ही अच्छी जॉब है लेकिन छोड़ दें क्या। अगर आपका ये मन है तो आप पहले थोड़ा सा ट्राई करके देखिए कि जो मैं अपना काम कर रही हूँ वो अच्छी तरीके से कर पा रही हूँ कि नहीं, और उसमें मेरा इंटरेस्ट आ रहा है कि नहीं, अच्छा अप्रिशिएशन मिल रहा है कि नहीं। धीरे धीरे आप उसमें कॉन्फिडेंट होते चले जाएंगे और समटाइम रिस्क भी ले लेंगे, जैसे मैंने लिया, जॉब छोड़ दी तो छोड़ दी, ठीक है, वो तो ट्वेंटी ट्वेंटी का टाइम था तो, तो खैर हुआ ही था ऐसा। लेकिन एक बार फिर से आपको भगवान लालच भी देता है। जैसे मेरे पास भी इस तरह से ऑफर आया था, प्रिंसिपल ने ही कॉल किया कि आपको एक बार फिर से बुलाया जाता है, आपकी सैलरी थोड़ी सी इंक्रीज कर देंगे, एक क्लास और ले लो, ठीक है, आपकी ज़रूरत है। तो मैंने सोचा, लेकिन मुझे ये लगा कि अब मैं इस काम में आगे बढ़ चुकी हूँ, मैं वीडियोस बनाने लग गई थी, तो मैंने कहा नहीं, अब मुझे पीछे नहीं जाना, किसी भी हालत में वो पर्टिकुलर मंथली सैलरी पे नहीं डिपेंडेंट होना, मुझे अपना कुछ करना, सैलरी की बात ही नहीं है। जबकि मेरे पास कुछ नहीं था उस समय, हम बिल्कुल बिल्कुल ही डाउन हो गए थे, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि नहीं, अब काम क्या करना है, जो मेरे मन का काम है बस मैं वही करूँगी। जो मुझे लगता है कि जो ये इससे मेरा एक सोसाइटी के लिए सोल पर्पस भी पूरा होता है कि जो मैंने झेला वो आपको ना झेलना पड़े, जो जो मैंने समझा वो आप जल्दी ही क्लियर हो जाए, क्योंकि मुझे नहीं पता था ये ट्विन फ्लेम जर्नी क्या है। अप टू रीयूनियन तक नहीं समझ में आ रहा था कि ये ये है क्या ये जर्नी। और जब रीयूनियन बिल्कुल करीब था तो उसके बाद जो ऐसी बम्बार्डिंग हुई सभी तरह की नॉलेज की और ड्रीम्स की और ल्यूसिड ड्रीम्स की और मेडिटेशन के दौरान जो सब कुछ दिखा, समझा और कार्मिक लोगों की दूरी हुई, उससे जो सारी क्लैरिटी मिली, तब जाके मुझे ये चैनल बनाने का ख्याल आया। तो अब बात यही करते हैं, ऑल इन ऑल कंक्लूजन दे दूं कि आपका डिवाइन मस्कुलाइन आपको रियली बैडली मिस कर रहे हैं और चैनल सॉन्ग भी मैंने आपको बताई दिया। बाकी रही बात आपकी भी, तो आप अगर डिलेमा में हैं, ये करूं कि वो करूं, सेम एनर्जी वो भी पिक कर रहे हैं, तो ध्यान रखिए अपना और अपनी एनर्जी का, क्योंकि जैसे ही आप असेंड होंगे वैसे ही आपका पार्टनर भी असेंड होंगे ही होंगे। आपको ये बॉदर होने की ज़रूरत ही नहीं कि वो कब आएंगे, कैसे आएंगे, कब बात होगी, अब तो मैरिड हैं, अब तो हम मैरिड हैं, ये सब सोचने की ज़रूरत नहीं है। ये डिवाइन जर्नी है, ये डिवाइन जर्नी है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। और डिवाइन इंटरवेंशन का आपको थोड़ा सा वेट एंड फेथ रखना चाहिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, धन्यवाद।